Welcome to this channel, myself dr tn debnath, doctor of modern medical science, motivational speaker and life coach and MD psychiatry resident. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे mental status examination के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं mental status examination. Actually mental status examination एक ऐसा टूल होता है psychiatry डिपार्टमेंट के लिए, जैसे अलग डिपार्टमेंट में बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन होते हैं, psychiatry में इन्वेस्टिगेशन नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, जिसके थ्रू हम लोग जो डायग्नोसिस करते हैं that is MSE, mental status examination. तो इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। इससे पहले हम बात कर लेते हैं एक साइकोलॉजिस्ट और psychiatrist में क्या डिफरेंस होता है। जो साइकोलॉजिस्ट होता है एक्चुअली थेरापी रिलेटेड ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे मेडिकल प्रेस्क्रिप्शन जो होते हैं वो नहीं होते हैं। और psychiatrist होते हैं जो कि दोनों ही काम कर सकते हैं, चाहे वो थेरापी भी दे सकते हैं और साथ साथ जो ड्रग प्रेस्क्रिप्शन होता है वो भी दिया जा सकता है। ये बेसिक डिफरेंस होता है psychiatry एंड साइकोलॉजी के बारे में। बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है, ये कन्फ्यूजन करने का जरूरत नहीं है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। एज ए साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मेंटल जो डिजीजेस होता है, मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं, उनको ठीक करने के लिए जितना हाथ एक psychiatrist को रहता है, इससे ज़्यादा और लगभग सेम इम्पोर्टेंस एक साइकोलॉजिस्ट को भी दिया जाता है। तो आप चाहे वो साइकोलॉजिस्ट हो या psychiatrist हो, आपको अपसेट होने का कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए शुरू करते हैं mental status examination, जिसको हम लोग बोलते हैं MSE, mental status examination. Mental status examination सबसे पहले हम लोग देखते हैं जनरल अपीयरेंस एंड बिहेवियर, क्योंकि एक पेशेंट जब आ रहे हैं ये फर्स्ट इंप्रेशन होता है कि इसका जनरल अपीयरेंस बिहेवियर क्या क्या होता है, जैसे पेशेंट अलर्ट है कि नहीं, ये हम लोगों को देखने का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Alertness of the patient, whether patient is conscious, whether patient is conscious और नॉट, ये हम लोगों को देखने का जरूरत होता है। इसके बाद पेशेंट इज कोऑपरेटिव और नॉन कोऑपरेटिव, ये भी एक इम्पॉर्टेंट, क्योंकि अगर नॉन कोऑपरेटिव रहेंगे तो डेफिनेटली हम लोगों को इस इवेल्युएशन में बहुत दिक्कत होगा। तो इसीलिए हम लोग को देखना होता है कोऑपरेटिव और नॉन कोऑपरेटिव है कि नहीं। इसके बाद हम लोग देखते हैं पेशेंट के साथ रेपो हम लोगों का किस तरह का बन रहा है, रेपो एस्टेब्लिश्ड हुआ है कि नहीं, मतलब रेपो हम लोग बना पा रहे हैं कि नहीं पेशेंट के साथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो आता है जैसे हम लोग का आई कॉन्टैक्ट, क्योंकि अगर रेपो बनेगा तभी आई कॉन्टैक्ट होगा। तो आई कॉन्टैक्ट में दो चीज़ हम लोग देखते हैं, eye contact is established और मेंटेन। कभी-कभी होता है कि कोई कोई पेशेंट आई कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश तो करते हैं लेकिन मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो हम लोग को ये देखना होता है कि आई कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश्ड और मेंटेन दोनों हुआ कि नहीं। अगर एस्टेब्लिश्ड हुआ है then will write established, अगर मेंटेन हो रहा है तो एस्टेब्लिश्ड एंड मेंटेन, अगर मेंटेन नहीं हो रहा है तो only established and not maintain, ये हम लोगों को मेंशन करना होता है। इसके बाद जैसे psychomotor activity, PMS, psychomotor activity, ये हमको देखना होता है आइदर it increase और डिक्रीज और it is normal. जैसे एक नॉर्मल आदमी को साइकोमोटर एक्टिविटी नॉर्मल होता है, इसका माइंड और फिजिकल जो एक्टिविटीज होते हैं नॉर्मल होता है। जैसे मेनिया वगैरह होगा या फिर साइकोसिस में होगा, इसमें पेशेंट का जो साइकोमोटर एक्टिविटी है वो इंक्रीज हो जाएगा, वो बहुत सारा चीज़ बोलेगा, बहुत सारा चीज़ करने का प्रयास करेगा।
डेफिनेटली डिप्रेशन जब होंगे पेशेंट, इसका साइकोमोटर एक्टिविटी भी कम हो जाएगा, इसीलिए साइकोमोटर एक्टिविटी आपको इवेलुएट करना बहुत ज़रूरी होता है, वेदर इट इज़ इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड और नॉर्मल। इसके थ्रू हम लोग बहुत सारा चीज़ को डायग्नोस कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं फिजिकल जो हाइजीन है, हाइजीन एंड ग्रूमिंग ये मेंटेन है कि नहीं, क्योंकि अगर पेशेंट डिप्रेशन में है तो आप देखेंगे शेविंग नहीं करेंगे, बहुत दिन से खाना सही से नहीं करेंगे, तो इसका ड्रेसअप भी अच्छा नहीं होंगे, तो ग्रूमिंग अच्छा है कि नहीं वो हमको देखना होता है, क्योंकि इसमें दो चीज़ हो सकता है, either patient is in depression हो सकता है और मेनिया में हो सकते हैं। अगर पेशेंट मेनिया में, मेनिया में होंगे, मतलब हाई मोड, इलेटेड मोड होगा, तो इसमें क्या होगा, अगर डिप्रेशन में है और मेनिया में है हम लोगों को देखना होगा, मेनिया में अगर होगा तो हम लोगों को देखना होगा। अगर डिप्रेशन में है तो ग्रूमिंग मेंटेन नहीं होगा, मेंटेन कम हो जाएगा। अगर मेनिया में होंगे ओवर ग्रूमिंग हो जाएगा। तो इसीलिए अगर आप सिंपली ग्रूमिंग को भी नोटिस करेंगे तो आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि ये डिप्रेशन में है या फिर मेनिया में है। तो ये देखने का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद बिल्ड होता है, पेशेंट का बिल्ड कैसा होता है, चाहे वो तीन तरह का बिल्ड होता है एक्चुअली, आपको तीन तरह का जो बिल्ड होता है वो आप देख सकते हैं। एक मेसोमॉर्फिक बिल्ड होता है, मेसोमॉर्फिक बिल्ड होता है जिस, जिसका मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। इस पेशेंट को यूजुअली सीजर डिसऑर्डर ज़्यादा होते हैं, कॉमनली ज़्यादा होते हैं। फिर आपको आता है एंडोमॉर्फिक आता है, जो लोग ज़्यादा खाना पीना पसंद करते हैं। इसमें जो लीवर्स विसेरा ये जो है बड़ा बड़ा रहेगा, मतलब हेपेटोमेगाली, कार्डियोमेगाली ये सब होने के चांसेस रहेगा। और एक होता है एक्टोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक ये thin, lean and thin patient होंगे, ये एक्टोमॉर्फिक होता है। इसके बारे में डिटेल्स हम बात करेंगे, अगर आपको ज़रूरत है तो आप बता दीजिए, नीचे कमेंट करके बताएंगे तो इसके ऊपर हम डेफिनेटली बात करेंगे। इसका आज जो वीडियो मेनली हम बात करेंगे ये हम लोगों का मोड एंड इफेक्ट के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये मोड एंड इफेक्ट क्या है और कैसे इसको इवेल्युएट किया जाता है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मोड क्या है? मोड होता है कि एक, एक पेशेंट है, इस पेशेंट का होल डे में इसका कैसा मूड रहा, मतलब किस तरह का मूड है, दुखी है, खुशी है, ये over the period of time होता है, एक पीरियड के लिए। जैसे वन डे में आपको कैसा लग रहा है, ये फीलिंग जो होता है इसको बोलते हैं मूड। अभी मान लीजिए पेशेंट 10 बजे से शाम को 5 बजे तक है, लेकिन आपका पोस्टिंग और या फिर आपका क्लिनिकल पोस्टिंग सुबह 11 बजे शुरू हुआ है, तो 11 बजे में अगर हम पूछेंगे पेशेंट को कि आपको कैसा लग रहा है, तो ये बोलेगा मोड मेरा कैसा है एक दिन में 24 आवर्स में या फिर एक पर्टिकुलर पीरियड में, एक रेंज ऑफ टाइम में इसका मूड कैसा कैसा फील हो रहा है पेशेंट को। और अगर आप ग्यारह बजे पूछेंगे, ग्यारह बजे पूछेंगे या फिर आप देखेंगे, वो है आपका इफेक्ट। मोड एंड इफेक्ट, ये आपको समझना जरूरी है। मोड होता है क्या, एक्चुअली सब्जेक्टिव होता है कि पेशेंट कैसा फील कर रहे हैं, आप पूरे दिन, पूरा दिन में कैसा फील हुआ है, ये मोड है। और आप जो ऑब्जर्वेशन करेंगे एज ए एग्जामिनर, जो आप ऑब्जेक्टिवली आप देखेंगे, एक पर्टिकुलर टाइम में देखेंगे, उस टाइम में इसका इफेक्ट कैसा है, मोड के साथ जा रहा है या नहीं, ये हम लोग देख सकते हैं। चाहे पेशेंट ये भी हो सकता है कि दिन भर वो दुखी है, लेकिन जैसे आप वहाँ पे गए हैं, बातचीत किए हैं, उनको खुशी हुआ, या फिर कोई जो जोक किए तो उनको स्माइल आया, तो एक्चुअली पेशेंट हो सकता है कि इसका मूड डिप्रेस्ड हो, लेकिन एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट जो ग्यारह बजे आप पूछे हैं उस टाइम में इसका इफेक्ट हैप्पी भी हो सकता है। तो ये आपको देखना जरूरी है कि मोड सब्जेक्टिव, पेशेंट बोलेगा, इफेक्ट जो एग्जामिनर है वो चेक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको देखना होगा वो कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं, मतलब जैसा इसका मोड है इसका ऐसा इसका इफेक्ट है कि नहीं। इफेक्ट मतलब जो दिखाई में देगा, जैसे कोई अगर बोल रहा है कि हम बहुत दुखी है और इसका फेस में हमेशा एक स्माइलिंग जैसा है, इसका मतलब है इसका मोड और इफेक्ट दोनों एक जैसा नहीं हो रहा है, मतलब ये कॉन्ग्रुएंट नहीं है, ये दोनों अलग है कि उनको बोल रहे दुखी है लेकिन इसका फेशियल एक्सप्रेशन बहुत खुशी होने का हो रहा है, या फिर वो बोल रहे हैं कि हमको बहुत खुशी हो रहा है लेकिन इसका एक्सप्रेशन अगर आप देखेंगे तो बहुत दुखी होने में जैसे एक्सप्रेशन होता है ऐसे ही एक्सप्रेशन हो रहा है। तो ये हम लोग को मेंटेन करना होगा कि whether this mood and affect is congruent और नॉट, दोनों एक जैसा है कि नहीं या फिर दोनों अलग है, तो आपको मेंटेन करना होगा। नाउ अप्रोप्रिएटनेस, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, अप्रोप्रिएटनेस टू सिचुएशन। अगर मान लीजिए आपका घर में किसी का डेथ हुआ है तो डेफिनेटली ये एक सैड आपका सिचुएशन है, सैड सिचुएशन में आपका एक्सप्रेशन भी सैड होना चाहिए। लेकिन अगर उसी जगह पे कोई आदमी कोई जोक्स मार देते हैं तो definitely it is not appropriate to the situation. ये आपको देखना होगा कि पेशेंट का जो बिहेवियर है या फिर इसका जो थॉट्स है, इसका जो एक्शन है, वो अप्रोप्रिएट टू द सिचुएशन है या नहीं, ये आपको देखना होगा। इससे पहले एक्चुअली हम लोग को देखना होता है रिएक्टिविटी। रिएक्टिविटी मतलब वो जो आप जैसा बात कर रहे हैं उसका कैसा रिएक्शन है। रिएक्टिविटी अगर नहीं होगा तो बाकी चीज़ हम लोग एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे, इसलिए रिएक्टिविटी हम लोग को देखना होगा। फिर देखना होगा पेशेंट का रेंज, मतलब इसका जो मूड है इसका रेंज कैसा है। यूजुअली क्या होता है, एक साइड में हम लोगों का डिप्रेशन होता है और दूसरा साइड में हम लोगों का मूड मेनिया होता है, मतलब आपका एलिवेशन ऑफ द मूड होते हैं। यूजुअली हम लोग मिडल में रहते हैं। जब कोई दुखी का दुख का बात होता है तो हम लोग सैड की तरफ एक्सप्रेस होते हैं, अगर कोई जोक्स होता है तो वहाँ पे हम लोग हैप्पी मूड की तरफ एक्सप्रेस होते हैं। ये हम लोगों का क्या होता है, फुल रेंज होता है कि हम लोग दुखी भी हो सकते हैं, खुशी भी हो सकते हैं। तो ये रेंज आपको देखना होगा कि पेशेंट कैसा है, कि पेशेंट ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ एक, एक पोल जैसे सेट के तरह भी ज़्यादा अट्रैक्टेड है, उसको हैप्पीनेस है ही नहीं, आप कितना भी जोक्स बोल दीजिए वो एक्चुअली हैप्पी हो ही नहीं पाते, या फिर कोई पेशेंट इतना हैप्पी है, इसको कुछ भी बोल दीजिए वो कभी भी सैड न्यूज़ में भी उसको दुख दुख जैसा कोई चीज़ दिखाई नहीं देगा। तो ये रेंज आपको देखना होगा, whether patient has full range और पेशेंट इज एक पुल के तरफ अट्रैक्टेड है, वो आपको देखना होगा कि patient is more towards to the sad pole या फिर more towards to the happy pole, ये आपको देखना होगा। फिर होता है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी क्या होता है, ये जो मूड होता है, ऐसा तो नहीं कि मूड बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है या फिर मूड स्टेबल है। यूजुअली हम लोग का मूड स्टेबल होता है, नॉर्मल कोई भी आदमी का मूड यूजुअली स्टेबल होता है, लेकिन जो मेनिया में होता है आप देखे होंगे पेशेंट कभी हंसते हैं कभी रोते हैं, कभी हंसते हैं कभी रोते हैं, मतलब ये स्टेबल नहीं है, इसका मूड बहुत फ्लक्चुएट है, उसका मूड जो है लेवाइल मूड है, इसको बोलते हैं लेवाइल मूड। तो हम लोगों को मेंशन करना होगा whether the mood is stable और लेवल। या आप जैसे हिस्ट्री लेंगे आपको पता चलेगा वो कभी-कभी रो देते हैं या कभी हंसते हैं। ये जो मोड होता है ये लेवल मोड होता है। स्टेबल मोड में एक्चुअली जैसे नॉर्मल आदमी का होता है वो स्टेबल मोड होता है। इसके बाद इसका जो मोड का जो ये है आइदर इट इज नॉर्मल और कॉन्स्ट्रिक्टेड और ब्लांट और फ्लैट, ये आपको देखना होगा। जो डेप्थ ऑफ इसके फेस में जो आपको दिख रहे हैं ये नॉर्मल फेस जैसा हो रहा है या फिर थोड़ा कॉन्स्ट्रिक्टेड है या फिर ब्लांट है, कुछ मतलब टोटली ब्लांट है या फिर फ्लैट है, कुछ है ही नहीं इसमें, कोई एक्सप्रेशन नहीं है, वो चीज़ आपको देखना होगा। फिर आपको देखना होगा intensity, either it is very shallow intensity और ये इंटेंसिटी जो होता है इसका इमोशन का वो बहुत नॉर्मल है या शेलो है, ये चीज़ आपको देखना होगा। एक होता है इफेक्टिव फ्लैटनिंग। इफेक्टिव फ्लैटनिंग में क्या होता है, मतलब कोई भी सिचुएशन हो इसका कोई रिएक्शन नहीं होता है, कोई एक्सप्रेशन नहीं होता है, इसको इफेक्टिव फ्लैटनिंग बोलते हैं, जो हम लोग एक्चुअली हम लोग को सिजोफ्रेनिया में बहुत मिलते हैं। सिजोफ्रेनिया के केस में आपको इफेक्टिव फ्लैटनिंग बहुत मिलता है। इसके बाद आता है हम लोग का स्पीच। स्पीच बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पीच के थ्रू हम लोग बहुत कुछ जान सकते हैं। जैसे स्पीच, इसका हाई स्पीच है, लो पिच है, ये जैसे इसका रेट है, जो मेनिया पेशेंट रहेगा बहुत स्पीडली बोलेगा, इसका पर सेकंड या पर मिनट में जो वर्डिंग होगा बहुत ज़्यादा होगा। तो हमको रेट देखना होगा, रेट इंक्रीज है या फिर डिक्रीज है, क्योंकि अगर मेनिया है तो इंक्रीज होगा, अगर डिप्रेशन में है तो इसका डिक्रीज होगा। फिर हम लोग देखेंगे रिदम, रिदम रेगुलर है या इरेगुलर है, ये चीज़ हम लोग को रिदम रेगुलर और इरेगुलर ये मेंटेन करना होगा। फिर वॉल्यूम, अगर रेट ज़्यादा होता है यूजुअली वॉल्यूम भी ज़्यादा होता है। यूजुअली आप देखेंगे मेनिया में जो पीपल होता है ये बात भी ज़्यादा करते हैं और इसका वॉल्यूम भी बहुत ज़्यादा होता है। सिमिलरली जो डिप्रेसिव पेशेंट होता है इसका रेट भी कम होता है, इसका रेट भी कम होता है एज वेल एज इसका वॉल्यूम भी कम होता है। इसका बात सुनने के लिए आपको इसके पास आपका कान लेके जाना होगा, तब जाके आप इसको कुछ सुन पाएंगे, अदरवाइज इतना लो वॉल्यूम होता है आप सुनाई नहीं देगा। टोन कैसा है, मोनोटोनस तो नहीं है या फिर टोन बहुत इंक्रीज है बहुत डिक्रीज है, वो आपको देखना होगा। कंटिन्यूटी कर पा रहे हैं कि नहीं, मतलब एक जो शुरू हुआ है इसको कंटिन्यू कर पा रहे हैं कि नहीं, या फिर बीच बीच में छोड़ के अलग अलग टॉपिक में बात कर रहे हैं। यूजुअली मेनिया में होता है ये अलग अलग टॉपिक में फटक से एक एक टॉपिक बहुत जल्दी चेंज कर लेते हैं, वो चीज़ है कि नहीं आपको देखना होगा। क्वालिटी में आपको देखना होगा इसका क्वालिटी कैसा है, मतलब आ, इसका जो क्वालिटी मतलब इसका रिलीवेंस कितना है। अगर कोई आदमी बात कर रहे हैं, कुछ भी बात कर रहे हैं, रेट रिदम कुछ भी हो, अगर वो रिलीवेंट ना हो तो ये डेफिनेटली इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर इरिलीवेंट है या रिलीवेंट है, ये चीज़ आपको पहले आपको कंफर्म करना होगा। जो क्वालिटी है, वेदर स्पीच is irrelevant और इरिलेवेंट, ये दोनों अलग अलग हैं। इसके बाद है क्वांटिटी। क्वांटिटी में आप देखेंगे बहुत सारे पेशेंट होगा जो एक्चुअली डिप्रेशन पोल में रहते हैं। इसका जो प्रोबेबिलिटी ऑफ स्पीच, इसको ऐसा लगता है ना इसको बात करने के लिए कुछ है ही नहीं, तो ये चीज़ है कि नहीं क्वांटिटी, या फिर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है वो देखना होगा। फिर स्पीच में आता है एक होता है प्रेशर स्पीच, मतलब जब बात कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेशर दे दे के बात कर रहे हैं कि नहीं, वो चीज़ आपको देखना होता है। इसके बाद एक होता है प्रोलेक्सिटी। प्रोलिक्सिटी प्रोलिक्सिटी एक्चुअली क्या है ना, कोई भी बात जो करते हैं, कोई भी पेशेंट बात कर रहे हैं, कोई भी स्टेटमेंट में बहुत ज़्यादा इमोशन को अटैच करते हैं, बहुत इमोशनल अटैचमेंट होता है स्टेटमेंट के पास, तो ये प्रोलेक्सिटी बोलते हैं। कोई भी छोटा छोटा चीज़ है लेकिन इसको बहुत अच्छा से इतना इमोशन लगा के बोलेंगे, इसको बोलते हैं प्रोलिक्सिटी ऑफ स्पीच। एक्चुअली ये हाइपोमेनिया में मिलता है, मैंने मतलब मेनिया नहीं है, मेनिया से थोड़ा कम है, इस चीज़ में इस प्रोलिक्सिटी मिलते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगला वीडियो में हम बात करेंगे इसका और भी पार्ट जो है इसके बारे में डिटेल्स बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है वीडियो शेयर जरूर कीजिए। Thank you, thank you so much.